पाकिस्तान नीदरलेंड के बाद टीम इंडिया ने बांगलादेस को भी रोमांचक मुकाबले में रौन दिया और पॉइंस टेबल में टॉप पर पहुँच गई यहां तक पहुँचने में टीम इंडिया के तमाम खिलाडियों ने तो एहम भून का निभाई ही साथ ही एक और सक्स है जिसने खासकर बांगलादेस के खिलाप खेले गए रोमांचक मुकाबले में अहम किरदार निभाया जिसके उजासे टीम इंडिया ने बांगलादेस को पांच रणों से हरा दिया और यह सक्स कोई और नहीं रगू है जो मैच के दोरान हाथ में ब्रस लेकर टीम इंडिया के खिलाडियों की जूते साफ करते हुए नजर आया एडिलेट में खेले गए मुकाबले में बांगलादेस ने टॉस जीत कर पहले गेंदबाजी चुनी और मैदान पर उत्री टीम इंडिया ने के अलराहुल और विराट कोहली की दमदार पारियों के दम भर 184 रन कूट डाले और जब टारगेट का पीछा करने के लिए बांगलादेस मैदान में उत्रा तो उसने भी धमाकेदार शुरुवात की ओपनर लेटंदास ने अकेले ही 27 गेंदो पर ताबर तोड साथ फ्रन कूट डाले लेकिन इसी दोरान मैदान पर बारिश हो गई जिसके वज़ासे मैच रोकना पड़ा और जब बारिश बंद हुई तो मैच दोबारा शुरू हो गया लेकिन मैच के साथ साथ टीम इंडिया के खिलाडियों के लिए मुसीबस शुरू हो गई क्योंकि बारिश के वज़ा से मैदान पर कीचर हो गया था जिसके वज़ा से खिलाडियों को फिल्डिंग करने में परिशानी हो रही थी ऐसे में मुस्किल समय में फिर मोर्चा समहला रगु ने जो ऐसे तो भारती टीम में सपोर्टिंग स्टाफ हैं और थ्रोडाउन के जरिये बल्लेबाजों को बैटिंग का अभ्यास कराते हैं लेकिन बांगलादेश की बल्लेबाजी के दौरान रगु हाथ में ब्रस लेकर टीम इंडिया के खिलाडियों के जूते से कीचन साफ करते नजर आए जिसने उन्हें फिल्डिंग के दौरान कोई परिशानी न हो और मैदान पर फिसलने का डर न रहे अपना मुख काम छोड़कर रगु ने जिस तरह से टीम इंडिया के खिलाडियों की जूते साफ किये उसने लोग का दिल जीत लिया। राजन नाम के एक ट्विटर यूजर ने रगु को आफ फील्ड हीरो बताते हुए लिखा। ये टीम इंडिया के साइड आर्म ध्रूवर हैं लेकिन मैच के दौरान हाथ में ब्रस लेकर टीम इंडिया के खिलारियों की जूते साफ करते नजर आए। राकेश नाम के ट्विटर यूजर ने बेल नन रखु सर लिखा। आविनो सुकला नाम की ट्विटर यूजर ने लिखा अंसंग हीरो आफ टुडेज मैश प्रकर नाम की ट्विटर यूजर लिखते हैं अबिक्ट साउट आउट टू थू थू बॉल एस पेसिलिस्ट रगू टीम इंडिया के सपोर्टिंग स्टाफ रगू को जिसने भी मैश के दौरान हाथ में ब्रस लेकर खिलारियों की जूते से कीचर साफ करते वे देखा उसने कुछ इसी तरीके से उनकी तारीफ की क्योंकि रगू का असली काम टीम इंडिया के खिलारियों को बैटिंग प्रैक्टिस कराना है लेकिन टीम इंडिया की जरुवत को देखते वे रगू ने खिलारियों की जूते साफ करने से भी पीछे कदम नहीं हता है जिससे गीले मैदान में उग गिर न सकें क्योंकि जस्प्रीद बुम्रा जैसे खिलाडी वैसे ही चोट क्योधसी टीम से बाहर चल रहे हैं और अगर वर्ल्ड कप के दौरान कोई और खिलाडी फिसल कर चोटिल हो जाता तो टीम इंडिया के लिए मुस्किल हो जाती और अगर ये मुकाबला भारती टीम हार जाती तो सेमी फाइनल ने पहुँचने की उमीदों को भी थोड़ा जटका लगता बारहाल टीम इंडिया के सपोर्टिंग स्टाफ रगु ने जिस तरह से टीम इंडिया की जरूत को समझते हुए हाथ में ब्रस लेकर खिलाडियों के जूते साफ किये उस पर आपका क्या कुछ कहना है अपनी राय कमेंट कर हमें जरूर बताएं